CityLive, a platform to sharing your thoughts.
क्योंकि आज ये मेरे जीवन का एक की एक नई शुरुआत है, तो मैं मेरी लिखी हुई एक इस कृति में से ही आप लोगों के सामने पढ़ना चाहूँगी, जिसका शीर्षक भी नई शुरुआत ही है। नई सुबह है पहर नई, नई सुबह है पहर नहीं, है शाम नई दोपहर नई। आया है उजियारा पूरब की ओर से, आया है उजियारा पूरब की ओर से, लाया है पैगाम नए समय की भोर के। हम सभी के लिए लाया है पैगाम नई सुबह की भोर के। एक दुआ मांगे हम सबके लिए, खुशियां लेकर आए हर पल सबके लिए। हो बस हंसी ठिठोली हर दिल में, बस प्रेम रहे हर कल में। एक दुआ मांगे अपने लिए, ना बने हम आँच औरों के लिए, ना बने हम आँच औरों के लिए, हमसे ना हो ऐसी कोई भूल, मुरझा जाए औरों का फूल। उगते सूरज सा हो हर पल सुनहरा, उगते चांद से दूर हो रातों का अंधियारा। समय सदा ही साथ दे सबका, सुख देकर दुख हरता रहे सबका। आए एक नई शुरुआत करें। मैंने अपने संकलन में बहुत से विषयों के बारे में लिखने का प्रयास किया है। उसमें एक प्रयास मेरा है कि हम देखते हैं और यहाँ बैठी मेरी माताएं, बहनें, सहेलियां सब जानती हैं कि वो किसी भी उम्र की हों, आज भी जब भी वो अपने पीहर जाती हैं और वहाँ से लौटती हैं तो कुछ एक रह जाता है। उसके बारे में लिखा है कुछ। घर से जाती बेटी कुछ खोज रही थी, घर से जाती बेटी कुछ खोज रही थी, बहुत दिनों से वो कुछ सोच रही थी। आप सब जानते हैं कि जब भी घर से निकलते हैं तो माँ कहती है ये अचार ले जा, मठरी ले जा, मिठाई ले जा।
क्या ले जाऊं, क्या रख जाऊं, अचार नाश्ता मिठाई उसने निकाल दिया पेटी से। अचार नाश्ता मिठाई उसने निकाल दिया पेटी से। फिर उसने रखी एक पोटली भरी आंगन की मिट्टी से, एक पोटली भरी आंगन की मिट्टी से, एक फूलों वाली किताब जो बनाई थी छुट्टी में। आप सबको याद होगा, हम लोग बचपन में किताबों में फूल रख रख के सुखाया करते थे। एक फूलों वाली किताब जो बनाई थी छुट्टी में, वो कुछ इमली के पत्ते जैसे खट्टी मीठी बातें, वो एक डिबिया भरी कांच के कंचों से, वो कुएं का पानी एक बोतल में जो ज़्यादा निर्मल है गंगा जल से। उसके आंगन के कुएं का वो पानी डेफिनेटली उस गंगा जल से बहुत ज़्यादा निर्मल और पावन है। सामान उठाकर वो बढ़ी फिर ठिठकी, सामान उठाकर वो बढ़ी फिर ठिठकी और आंगन में दौड़ पड़ी। इतने पर भी उसका कुछ छूट गया था। उसने इतना सब कुछ रखा है फिर भी कुछ छूट गया था। वहां खड़ी वो देख रही थी नीले आकाश का टुकड़ा, वो जैसे पापा का साया, वो जैसे माँ का आंचल, वो जो वो ले जा ना सकी, हाय छूट गया वो बादल, हाय छूट गया वो बादल। हमने अक्सर कवियों को पढ़ा है, देखा है, सुना है। सारी दुनिया माँ के बारे में कहती है, ईश्वर की कृति है माँ, ईश्वर की सबसे बड़ी दुआ है माँ। बिल्कुल है माँ, सच्चाई है, लेकिन हम इस सच्चाई को हरगिज़ नहीं झुटला सकते कि जितनी माँ है उतने ही पिता हैं। और हम अक्सर ये देखते हैं, पाते हैं कि हम माँ को लाड़ करने में, प्यार करने में हम पिता को कहीं शायद भूल जाते हैं। तो ये मेरे पिता को समर्पित। रिश्तों में एक रिश्ता ऐसा जिसको किया नज़रअंदाज हमेशा, रिश्तों में एक रिश्ता ऐसा जिसको किया नज़रअंदाज हमेशा, पर वो खड़ा रहा अचल अडिग पर्वत सा।
जिसने हर हद पार कर दी इस मतलब से कि हम ना हारें कभी, जिसने हर हद पार कर दी कि हम ना हारें कभी, जिसने कितनी ही रातें बिना सोए ही काट दी, जिसने पत्थर वाली राहें फूलों से पाट दी, जिसने पत्थर वाली राहें फूलों से पाट दी। पिता की जगह कोई बांट नहीं सकता, उनके आशीषों को ईश्वर भी काट नहीं सकता।
तो मेरे ख्याल में अनु सोगानी की जो कविता है, जो पहला संग्रह है, ये इसलिए चुनौतीपूर्ण है कि इन्होंने जिस तरह की रचना संसार को हमारे सामने रखा है वो बहुत अधिक पारिवारिक, बहुत अधिक इमोशनल, बहुत अधिक अपनत्व से भरा हुआ और संघर्षों को लगभग दरकिनार करता हुआ जीवन है जो अनु ने इस कविता संग्रह में रखा है। और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है अनु की कि सारे संसार में जहाँ तमाम प्रकार की विषमताएं, विसंगतियां, दुराचार, व्यभिचार, अनाचार, अत्याचार और तमाम प्रकार के जो आज हमें नेगेटिव फोर्सेस दिखाई दे रहे हैं, वो सब कुछ से बचते हुए उन्होंने सहज रूप से अपनी कविता में बहुत आत्मीयता से उन संबंधों को, उन अंतर्यात्राओं को, उन आवेगों को, उन इमोशंस को अभिव्यक्त किया है जो इमोशंस में आज की समाज में लगभग विलुप्त हो रहे हैं, जो खोते जा रहे हैं। वो रिश्ते जो पारिवारिक रिश्ते हैं जो टूटते जा रहे हैं, जो समाज आज विकृत होता जा रहा है। तो अपने आप में ये जो कविता संग्रह है, ये अनुभूति जो है, ये चुनौती है और ये एक चैलेंज है कि बावजूद एंटी फोर्सेस के the poet exist to protest against those anti forces. तो ये बहुत बड़ी कामयाबी मैं मानता हूँ अनु जी की।
एक संघर्षपूर्ण जीवन जीते हुए, परिवार के रिश्तों को निभाते हुए, कविताएं कब इनके हृदय में उत्पन्न हो गईं, वो भावनाओं का उद्रेक ही था जिन्होंने, जिन्हें इन्होंने सहज रूप, रूप से अपनी डायरी में नोट कर लिया। इनकी किसी भी कविता में कोई कृत्रिमता नहीं है, बहुत सहज प्रवाह है शब्दों का, भावनाओं का, और कोई कविता बहुत लंबी नहीं है। जब भी कोई कविता बहुत लंबी हो जाती है तो उसमें भावनाएं धीरे धीरे शनै शनै क्षीण होती जाती हैं। इन्होंने जहां इनके भावनाओं का विस्फोट हुआ, एक विस्फोट की तरह से कविता जन्म लेती है। जैसे इन्हें, इन्हें कहा जाता था अणु बम सुतली बम, तो वही जो अणु बम सुतली बम जब कविताओं के रूप में निकला है तो एक भावनाओं के विस्फोट के रूप में निकला है, और वो विस्फोट जब हो गया तब उन्होंने अपनी कविता को समाप्त कर दिया। तो हर कविता आप इसमें देखेंगे एक विस्फोट के साथ समाप्त होती है। तो इन कविताओं की विशेषताएं मैंने आपको बताई। और मैं तुषार जी को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ विशेष रूप से, क्योंकि जब पति का साथ होता है तो समाज के सारे सारी नकारात्मकताएं अपने आप शांत हो जाती हैं। तो तुषार जी ने जिस तरह से इनका साथ दिया हर क्षेत्र में, इन्होंने तो दिया ही होगा, लेकिन तुषार जी ने भी जिस तरह से इनका साथ दिया, परिवार ने इनका साथ दिया, ये बहुत बड़ी बात है अपने आप में। मैं अनु जी को उनके जन्मदिन के लिए भी बहुत बधाई देती हूँ, इनकी पुस्तक के लिए भी बहुत बहुत बधाई देती हूँ, और इसी तरह से इनकी एक से एक कविताएं आगे से आगे आती जाएंगी और आगे इनकी कविताएं और अधिक परिष्कृत रूप से हमारे बीच में आएंगी, ऐसी ही मैं बहुत बहुत आशा करती हूँ।
CityLive, a platform to sharing your thoughts.